तो भाई फतह का टाइम आ गया है तो कर हर मैदान फतह है चैप्टर नमबर सेवेन अल्टरनेटिंग करेंट का जीत के लिए अब हम तयार हैं चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं इस पर बेज अच्छे अच्छे कोशन्स जो बहुत ज़ादा जलुए बस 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 बहुत हो गया अब सुलो सारे अब हम चंताएंगे तुहारे सितारे क्या पेपर तुहारी आरे है खब्राओं बाबा जी है पन्हार यार जब लडाई होती है तो हर चीज जायज होती है और अभी हमारी जो युद्ध है वो CBSC से है 2020 का बोर्ड से है हमें माक्स चाहिए चाहे कुछ भी हो जाए और उसके लिए हम अपने सारी दम लगा देंगे smart work करके in a good way अब उसके लिए बचा था हमारे पास chapter number 7 chapter number 7 ने बोला alternating current देख के लगता है किसी किसी को shock लगता है किसी किसी को मज़ा आता है यार बहुत बढ़िया chapter है हाँ बिलकुल होना ही चाहिए भाई हमारे सारे chapters बहुत अच्छे हैं बस थोड़ा सा वो chemical लोचा हो गया दिमाग में समझ में नहीं आ रहे थे अब समझ में सारे आ रहे हैं तो यार अभी भी अगर कोई दिक्कत है न तो जो मैं कह रहा हूँ उतना करते चले जाओ description के questions जो है sheet में दिये हुए वो करते चले जाओ 100% तुम्हारा काम हो जाएगा और अगर solution चाहिए है तो मैं solution डाल रहा हूँ बट यार obviously pro वालों को सब चीज़ें पहले ही मिल चुकी है all the 14 chapters उनको मिल गए हैं उनको solutions मिल गए हैं उनको videos मिल गए हैं अगर कर सकते हो तो come there otherwise जो YouTube पर है वो आएगा टेंशन मतलो चल अब देखो जरा तो prove average value of alternating current in AC cycle is 0 अब आपको ये prove करना है कि AC cycle में इसका derivation है हमने किया है इसका derivation videos में जाकर देखो काम का derivation है करना चाहिए एक दो माक में ज़रूर मिल सकता है इसके बाद RMS का भी derivation important है दोस्तों IRMS is equals to I0 by root 2 yes you have to do it circuit containing R, L and C भाई मैं कुछ नहीं बोल रहा तुमसे R के बारे में नहीं बोल रहा L के बारे में नहीं बोल रहा C के बारे में नहीं बोल रहा RLRC तो वैसे भी हम numerical point of view से देख रहे थे बट वो भी नहीं कह रहा बट RLC पर based although वो basic है but RLC पर based circuit का phasor diagram उससे derivation seriously बहुत ज़ादा important है और resonance तो एक तरह से out question है या तो इस पर based numerical आएगा या फर इस पर based theory आने वाली है तो भाई resonance में जो मैंने कहा है frequency का derivation graph versus I versus F quality factor numericals ये बहुत ज़ादा important है एक question और जो मैं stick करना चाहूंगा वो है average power का derivation in AC circuit अभी मैं बहुत सारे schools के boards के exam pre-boards के exams भी paper देख रहा था तो उसमें बहुत सारे teachers नहीं ये पूछा है इसका मतलब है कि important बनता है और देखना चाहिए हमें क्योंकि इन ही में से कोई paper sitter होता है तो draw graph between Z, XL, XE, R मतलब इन में से कोई भी हो सकता है और सारे भी हो सकते है with frequency जिसमें से Z versus frequency is very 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 important जिसमें वो huge sort of shape का बनता है हमारे पास transformer भाई ये out है transformer और alternating current generator या AC generator जिसे हम कहते हैं बहुत ही ज़ादा important है transformer में भी numerical प्लस इसकी working प्लस step down, step up में difference प्लस losses बहुत ही ज़ादा important है mark कर लेना अच्छे से जब इसका screenshot लो तो वा mention कर लेना कि भाई इसमें मुझे कुछ नहीं चोड़ना इसलिए मैंने कुछ लिखा ही नहीं दिख दिया complete transformer में सारी चीज़ है और AC generator का तो basic EMF की जो equation अपन निकालते हैं वो करना है और कुछ नहीं करना है ठीक है तो यह अपने पास हो गया transformer, AC generator कुछ चीज़ों को मैंने red band से highlight किया है इतना तो करना ही है इसके अलावा भी जो हमने वीडियोज देखे हैं उसमें complete theory है वो तो करही लो और जो नीचे section में तुम्हारे पास दिया हुआ है link उस पर जाओ डाउनलोड करो PDF अगर तुम यह वीडियोज नहीं देख रहे हो और सिफ PDF पर बात कर रहे हो तो हो सकता है तुमसे कुछ चीज़ें मिस हो जाए इसलिए वीडियोज देखना बहुत जादा जरूरी है तो भाई जल्दी से पहले लो इसका screen shot वापस तो यार यह हुआ हमारे पास alternating current और alternating current के बाद अब हमारे पास आएगा chapter number 8 electromagnetic waves and ray optics दोनों पर एक साथ बात करेंगे तो इस वीडियो में तो बाबाजी की तरफ से इतना ही like, share, subscribe करना भूलना भी मत चलो, जय हूँ जय हूँ जय हूँ